माँ बाप क्या करेंगे बेटियों को पढ़ा करके? एक बे बाप जो है जो पल्लेदारी करके, कूली का काम करके टूटा यहाँ आने के बाद यहाँ आने के बाद केवल रोना आ रहा है देख के बेटी की परिस्थिति को कि एक बाप जो है एक परिवार अगर जाके शहर में पढ़ा कर रहा है बेटी को अपने तो फिर इस तरह की घटना होती है तो बहुत हतप्रभ हुए हम लोग।
टूटा फूटा घर है, वहां से अपनी बच्ची को दूर ले जाके शिक्षा दे रहा था।
और।
और हम मैं सरकार से मांग करता हूँ कि उन दरिंदों को जल्द से जल्द फांसी की सज़ा हो और जो एक फरार मुजरिम है उसको जल्द से जल्द पकड़ा जाए और तीनों को फांसी की सज़ा दी जाए।
हम्म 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 हम्म। नमस्कार, badlega BHARAT देख रहे हैं आप और इस वक्त हम लोग आज़मगढ़ ज़िले के और जहानागंज विकासखंड के एक गांव में हैं, बरहती जगदीशपुर में। और मेरे पीछे आप दाहिनी तरफ एक घर देख रहे होंगे, टूटा फूटा सा घर है। ये घर उस मासूम का है जो अपनी पूरी ज़िंदगी नहीं जी पाई। ये घर उस बेटी का है जिसकी ज़िंदगी को तीन दरिंदों ने मिलकर लील लिया। ये घर उस बेटी का है, उस अंशिका का है जिसे कानपुर में मार दिया गया और एक पुल के नीचे फेंक दिया गया। सरकार तो खूब नारा देती है साहब कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, महिला सुरक्षा के तमाम दावे किए जाते हैं, लेकिन खाक कोई बेटी बचाएगा, खाक कोई बेटी पढ़ाएगा? अगर बेटी पढ़ा ले गया तो बेटी को बचा नहीं पाएगा और बचा ले गया तो पढ़ा नहीं पाएगा, क्योंकि जब वो बचाएगा साहब तो वो पढ़ा नहीं पाएगा। सुदर्शन यादव ने इसी घर से एक सपना देखा कि वो अपनी बेटी को पढ़ाएंगे। उसके लिए उन्होंने मज-, मेहनत मजदूरी किया और कानपुर जैसे एक बड़े शहर में, मेट्रो सिटी में गए। इस मिट्टी की उन दीवारों से दूर जा करके, उस घर से दूर जा करके उन्होंने अपनी बेटी को पढ़ाने की कोशिश की। एमएससी कर रही थी अंशिका। तो सुदर्शन यादव ने एक सपना देखा कि जो गरीबी, जो दंश मैंने झेला वो मेरे बच्चे ना झेलें, और पढ़ाने के लिए अपनी बेटी को लेके गए कानपुर में। अंशिका कभी-कभी मौत से पहले इस जगह पे आया करती थी, लोग बता रहे हैं। उनकी बड़ी मम्मी हमारे साथ हैं, दाहिनी तरफ खड़ी हैं। समझ में नहीं आ रहा किसी को क्या बोलना है, क्या कहना है, लेकिन हमारी सरकार मस्त है। बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, नारे लगाओ, चुनाव जीतो, खोखले दावे, शर्म आनी चाहिए, डूब मरना चाहिए सभी नेताओं को। कब आखिर बेटियां बचेंगी, कैसे पढ़ेंगी? ये देखिए गांव वाले खड़े हैं, हम लोग आए हैं यहाँ पे, नारी शक्ति संस्थान की पूरी टीम यहाँ पे आई है और ये लोग उस बेटी के परिजनों से मिलने आए हैं जो अब इस दुनिया में नहीं है। इन लोगों से हम लोग बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि कब इन्हें पता चला, कैसे ये हादसा हुआ क्या कुछ पता है आपको इस इस विषय में, इस घटना के बारे में क्या कुछ पता? नाम बताएं अपना पहले।
मैं सर उमा शंकर यादव इस गांव के बगल में रहने वाला हूँ, बस घर के बगल में।
हम्म। अच्छा। हम्म।
हमें जानकारी सर शुक्रवार को मिली थी एक न्यूज़ के माध्यम से, अमर उजाला माध्यम से, कि हमारी बहन anshika yadav के साथ ऐसा ऐसा हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम लोग ये सब फेसबुक के द्वारा इधर प्रचारित करने का काम किए, जिसे सभी लोग इधर के नेता बड़े बड़े एक्शन में आए।
हम्म। हम्म।
और जैसे कल यहाँ पर जहानागंज में वो कैंडल मार्च निकाल कर हम लोग उसको श्रद्धांजलि दिए।
हम्म। हम्म।
और हम मैं सरकार से मांग करता हूँ कि उन दरिंदों को जल्द से जल्द फांसी की सज़ा हो और जो एक फरार मुजरिम है उसको जल्द से जल्द पकड़ा जाए और तीनों को फांसी की सज़ा दी जाए।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं मैं इन सदस्य मतलब जी सरकार से मांग करना चाहता हूँ कि एक सदस्य को नौकरी और पच्चीस लाख रुपए सरकार की ओर से मदद की जाए परिवार को।
हम्म। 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 अच्छा, आपको लगता है कि सरकार इस तरह की चीज़ों को करेगी क्योंकि चुनाव चल रहा है, क्या सरकार ध्यान दे रही है इन चीज़ों पे?
हाँ सर, मैं चाहता हूँ सरकार ध्यान दे क्योंकि चुनाव का माहौल है, नहीं तो अगर चुनाव का माहौल अगर ध्यान नहीं देगी।
हम्म। अंशिका से कभी मिले आप?
हाँ सर, मिले थे, इस एक शादी समारोह में यहाँ पर आई थी।
हम्म। कैसी लड़की थी वो?
बहुत अच्छी लड़की थी, पढ़ने बहुत होशियार लड़की थी, वहाँ राष्ट्रपति द्वारा पुरस्कारित लड़की थी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, जो वहाँ पर कानपुर में हाई स्कूल इंटर टॉप की थी और ये डीएवी कॉलेज वहाँ से एमएससी की पढ़ाई कर रही थी।
हम्म। हम्म।
और उनके पिताजी मेहनत मजदूरी करके उनको पढ़ाते थे।
हम्म।
और ये देखिए मकान उनका है।
मैं ये जानना चाहता हूँ कि जब बेटियां बचेंगी नहीं तो पढ़ेंगी कैसे?
हाँ सर, इसीलिए सरकार को ध्यान देना चाहिए कि इसके ऊपर जो कानून है कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए।
जल्द से जल्द अपराधियों को सजा मिले।
हाँ, जल्द से जल्द।
आपका क्या नाम है?
जी संजीव कुमार यादव।
संजीव।
कुमार यादव।
तो संजीव, क्या कहना है इस घटना के बारे में?
घटना में यही हम लोगों को जानकारी मिली है कि वह कोचिंग से लड़की आ रही थी अपने घर के लिए और वहाँ से पहले तो गई स्कूल कॉलेज डीएवी कॉलेज एमएससी की पढ़ाई कर रही थी।
हम्म। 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 आप इस तरफ आए। हम्म।
आते वक्त या फिर जाते वक्त जिस समय भी उसका अपहरण कर लिए लोग, उसके उसके बाद उसका रेप किया गया और उसके बाद वह पुल सीडीओ पुल करके कोई था, सीडीओ पुल वहाँ से नीचे फेंक दिया गया था।
हम्म। इस तरफ आइए, इस तरफ। हम्म। हम्म। सीडीओ पुल, वहाँ पे फेंक दिया गया उसको। हम्म।
और इसमें प्रशासन पूरी तरह फेल है, जिसमें दो बच्चों की दो अप...
अच्छा, सुना ये भी जा रहा था कि पुलिस आनाकानी कर रही थी रेप का वो चार्ज लगाने में, गैंग रेप का।
जी जी जी। कारण यह है कि उन सब दोनों अपराधियों के पिता श्री सरकारी वर्कर है, पुलिस वगैरह दरोगा वगैरह बताया जा रहा था, तो इस कारण प्रशासन उसे दबा रहा है।
हम्म।
आ, इनके बच्ची के पिताजी पल्लेदारी का काम करते हैं, इनको कमज़ोर समझकर बातें दबाई जा रही थी।
हम्म। हमारे साथ अंशिका के चचेरे भाई हैं, उनसे बात करेंगे। नाम क्या है आपका?
मैं रमेश यादव।
रमेश, क्या कहेंगे, अंशिका कैसी लड़की थी और इस हादसे के बाद से आप लोग पे क्या गुजर रही है?
वो तो बहुत अच्छी लड़की थी।
हम्म।
पढ़ने लिखने में अच्छे?
पढ़ने पढ़ने लिखने में अच्छी थी।
हम्म।
आती थी यहाँ पर आई थी अभी जल्दी अब हम गए थे वहाँ पेपर देने तो वहीं पर हम भेंट हुई थी वहाँ पर वहीं दस दिन पहले अभी।
संयुक्त परिवार है आपका? हम्म। अच्छा, दस दिन पहले आपकी मुलाकात हुई थी।
हाँ मुलाकात हुई थी वहाँ पर हम गए थे।
हम्म। तो आखिर ये सब कैसे हुआ? क्या घर घर वालों ने कुछ बताया आप लोगों को? बातचीत हुआ तो आपके चाचा ने कुछ बताया आपको कि किन कारणों से ये सब हुआ है?
हाँ। हमसे तो बात नहीं हुई हमारे भैया से बात हुई है अभी।
हम्म। तो उन्होंने कुछ बताया किन कारणों से हत्या हुई है?
आए थे हमसे मालूम नहीं है अभी आए थे कल चले गए हैं तो।
हम्म। तो क्या मांग करेंगे सरकार से ताकि इन अपराधियों को जल्द से जल्द सजा मिल सके?
इन अपराधियों को जल्द से जल्द सज़ा दी जाए।
हम्म। चलिए, हमारे साथ नारी शक्ति संस्थान के कुछ लोग हैं, उनसे हम लोग बातचीत कर लेते हैं। आ, नाम बताएं अपना। खड़े हो जाएंगे तो थोड़ा बातचीत में फ्रेम सही होगा, बातचीत हो जाएगी बढ़िया।
जी मैं हाँ। जी। मैं सरोज यादव नारी शक्ति संस्थान से हूँ और मुझे इस घटना का पता चला और मन तो बिल्कुल टूट गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो भी सरकार की योजनाएं हैं सरकार के गाल पे बहुत बड़ा तमाचा है ये घटना कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सारे कागज़ों में कार्रवाइयाँ हो रही हैं और इस तरह की घटनाएं जो है खुलेआम जो है रोज़ आए दिन हमें देखने को मिलती हैं।
हम्म।
और घर का जहाँ हम आए हुए हैं इस बच्ची के घर का माहौल देख करके मन तो बिल्कुल बिल्कुल द्रवित हो गया है, निःशब्द हो जा रही हूँ, मतलब क्या कहूँ मैं, कुछ खुद नहीं समझ पा रही हूँ क्या।
हम्म। चलिए, कुछ और लोग हैं आपके साथ में, उनसे बातचीत कर लेते हैं। आ, नाम क्या है आपका?
मेरा नाम दीपशिखा पांडे है।
यहाँ पे आके क्या देखा आपने, क्या बात किया घर वालों से?
यहाँ पे आकर के घर वालों से मैंने बात किया तो घर वाले कुछ बोलने में सक्षम ही नहीं है। उन उन वो हाँ हाँ वो क्या बोलें, वो इतने दुखी हैं।
समझ में नहीं आ रहा क्या बोले। हम्म हम्म।
फिर उन उनके दुख में हम लोग भी दुखी हैं और यही आशा करते हैं कि सरकार जो है उचित कार्रवाई करे।
सरकार उचित कार्रवाई करे, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ आपसे, सरकार कब उचित का, कार्रवाई करेगी और कब सरकार जागेगी, कब वाकई में बेटियां सुरक्षित होंगी?
हाँ।
सरकार तो कुछ नहीं कर रही है और ना हमें लगता है कि कुछ करेगी। वो हमें, हम जनता को, हम महिलाओं को ही करना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके का यहाँ माहौल मैं देख रही हूँ, मैं खुद भी बहुत आहत हूँ और मैं बोलने की स्थिति में नहीं हूँ, क्योंकि किसी की बेटी अगर वो पढ़ रही है, पढ़ने में कुशल है और <clears throat> कामयाब है, तो उस बेटी को पढ़ने का मौका न दे करके इस तरह की घटनाएं हो रही हैं।
हम्म, हम्म,
माँ बाप क्या करेंगे बेटियों को पढ़ा करके?
हम्म।
एक बे बाप जो है जो पल्लेदारी करके, कूली का काम करके टूटा, यहाँ आने के बाद, यहाँ आने के बाद केवल रोना आ रहा है देख के बेटी की परिस्थिति को कि एक बाप जो है, एक परिवार अगर जाके शहर में पढ़ा कर रहा है बेटी को अपने, तो फिर इस तरह की घटना होती है तो बहुत हतप्रभ हुए हम लोग, और हम इसके लिए जो भी सहयोग होगा हम करने के लिए तैयार हैं।
टूटा फूटा घर है, वहां से अपनी बच्ची को दूर ले जाके शिक्षा दे रहा था। हम्म।
इस बिटिया के परिवार के साथ हमारा पूरा नारी
पूनम जी, मैं ये जानना चाहता हूँ कि जैसे आप तमाम सरकारी योजनाओं में आपने हिस्सा लिया, सरकार की तरफ से जो महिला हेल्पलाइन डेस्क और तमाम चीज़ें, तो आपको क्या लगता है क्या उन चीज़ों के होने के बाद महिला महिलाओं के प्रति जो अपराध हो रहे हैं उसमें कोई कमी आई है? मुझे तो लगता है कि ऐसे ही चल रहा है, बराबर चल रहा है, कोई कहीं कमी?
नहीं नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं। हम लोग आए दिन पीड़िताओं से मिलते हैं और पीड़िताएं अपनी समस्या भी सुनाती हैं।
हम्म।
हम लोग इस पर हमेशा हर महीने में इस बात को रखते हैं। आप मीडिया के माध्यम से भी हम इस अपनी बात को रखना चाहते हैं कि हमारी कानून व्यवस्था, पुलिस हमारी काम नहीं सही से करती है।
हम्म।
और यहाँ भी यही मामला आ रहा है कि जो अपराधी हैं उनके दो परिवार वाले कांस्टेबल के बेटे हैं और इस केस में भी कुछ उलटफेर किया जा रहा है, हाँ, बचाने की कोशिश हो रही है।
बचाने की कोशिश हो रही थी सर।
तो ये बिल्कुल गलत हो रहा है। सरकार को कहीं ना कहीं इस केस में सख्ती, क्योंकि ये परिवार सक्षम नहीं है, तो हमें इनका साथ देना है और हम पूरा साथ देंगे।
हम्म।
और सभी से एक अनुरोध करना चाहेंगे पूरे जनता से, क्योंकि घटना यहाँ की नहीं है, घटना है कानपुर की, लेकिन वो हमारे आज़मगढ़ की बेटी थी और आज़मगढ़ की बेटी नहीं, वो यूपी, ये हम, हमारी बेटी थी।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जितने लोग हो सकता है उस बेटिया के लिए दुआ करिए और प्रार्थना करिए कि उस बेटी को न्याय मिले और अपराधियों को कड़ी से कड़ी सज़ा मिले।
आप लोग कुछ कहना चाहेंगे?
जी, मैं पूनम सिंह, नारी शक्ति संस्थान से। बहुत निंदनीय अपराध है और बोलने में बिल्कुल भी असमर्थ हैं, कुछ बोला नहीं जा रहा, एकदम निशब्द हैं। बहुत ही तकलीफ़ हो रही है घर वालों को देख करके। इतने भोले परिवार है ये लोग कि कुछ कहा नहीं जा सकता। बहुत ही मतलब दुख की बात है।
आ, आपका शुभ नाम क्या है?
माया दुबे, नारी शक्ति संस्थान से।
हम्म। हम्म।
यहाँ आने के बाद यही लग रहा है कि बेटियों को कहाँ से कोई पढ़ाएगा और कैसे इस बाप ने मतलब अपनी गरीबी में और इस तरह से वहाँ ले जाके अपने बच्चों को पल्लेदारी करके, कुली का काम करके पढ़ाया लिखाया और आज उसकी बेटी जब आगे बढ़ने लगी तो उसके साथ ऐसा कांड हो गया।
हम्म। हम्म।
और इस पर अगर सरकार ध्यान नहीं देगी तो फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे और आजमगढ़ से हम लोग कानपुर पहुँचेंगे और इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करवाएंगे।
तो देखा आपने, यहाँ पे हमने नारी शक्ति संस्थान की महिलाओं से बातचीत भी किया और जिनको मैं कह रहा था उनकी बड़ी मम्मी अंशिका की बड़ी मम्मी हैं, उनसे थोड़ा हम लोग बातचीत कर लेते हैं। आप बाहर आएंगी क्या अंदर मैं आऊँ? अंदर थोड़ा अंधेरा है इसलिए हमने आपको बाहर बुला लिया। अंशिका कब आई थी आखिरी बार यहाँ पे?
अब तीन साल हो गए।
तीन साल।
हमारी लड़की की शादी वही शादी में आई रही।
अच्छा, आपकी बिटिया की शादी थी तो उसमें अंशिका आई थी?
हाँ। हाँ। हाँ, उनकी पूरी परिवार आई रहे।
अच्छा, तो
हाँ, तो वहाँ पर उनके पिताजी हर घड़ी दो चार महीना पर आवल करन।
अच्छा, तो अंशिका कैसन रहनी है, स्वभाव से कैसन रहनी है?
और लड़का बा पढ़त हवन तो उस ना आवन। अंशिका तो भैया दस पर लड़किन में लड़की रही।
अच्छा,
सकल सूरत पढ़ले में उतना टाप।
हम्म,
बाकी तब वह हाथ मीच के रह जाए के का करे के।
तो बात हुआ आपके अपने परिवार से वहाँ पे जो आपके आ, देवर हैं, देवरानी हैं, उन लोगों से बातचीत हुआ है सुदर्शन यादव जी के परिवार से?
हाँ। हाँ।
तो क्या कहना है सर?
कहना कि का करी अब हम, अब तो हम कुछ में ना भयल हैं।
हम्म।
पढ़ा लिखा के मजदूरी कई के हम यहाँ पर लड़कन के लेके घर परिवार छोड़ देनी कि हम लड़ परिवार से देखा लगब तो हम अपन लड़कन ना पढ़ा पाई।
हम्म। हम्म।
तो अपन चल गए लेके कल गल भाई अपन लड़कन के ज़िंदगी बना लें। तो का कहल जाए अब जब ना कुछ में भइल।
हम्म। तो ये है वो परिवार पूरी तरह से हताश और निराश। यहाँ पे नारी शक्ति संस्थान के लोगों से भी हमने बातचीत किया। पूनम तिवारी जो नारी शक्ति संस्थान के सचिव हैं वो ऑन कैमरा रोने भी लगी और ये देखिए गांव वालों से भी हमने बातचीत किया। अब कैसे सुधरेगा हमारा भारत, सबसे बड़ा सवाल ये है। इस देश को राजनीति खा गई साहब, इस देश को नेताओं ने खा लिया है। खाली गरीब की बात होती है, सुरक्षा की बात होती है, लेकिन होता कुछ भी नहीं है। सब ढकोसला है, कहीं कोई कुछ नहीं करता, वरना तस्वीर दूसरी होती। हम अपनी बेटियों को तो बहुत समझाते हैं कि रात हो गई है, पाँच बजे चले आना, छः बजे चले आना, बाहर मत जाना, पढ़ने लिखने जाना तो नज़र झुका के जाना। बेटों को कब समझाएंगे, कब समझाएंगे कि जो काम तुम दूसरों की बहन बेटियों के साथ कर रहे हो, अगर तुम्हारी बहन बेटी के साथ ऐसा हो जाए तो कैसा लगेगा? कब हम समझाएंगे? तो मैं इन तमाम गांव वालों की तरफ से, इस संस्था की तरफ से और अपने चैनल की तरफ से तमाम देशवासियों से कहूंगा, अपील करूंगा कि इन नेताओं के भरोसे मत बैठिए। अब अपने बेटे को समझाइए कि जिस तरह से तुम अपनी बहन की इज्जत करते हो, उसकी तरफ गलत निगाह उठा के नहीं देखते, उसी तरह से तुम्हें दूसरे बेटियों के साथ भी करना है। ये समझाने की जरूरत है, वरना हमारे देश को तबाह होने से कोई नहीं बचा सकता। वैसे तो हम अक्सर कहते हैं कि एक दिन ब-, जरूर badlega BHARAT, हमारे चैनल का नाम भी है badlega BHARat, लेकिन मैं आज इतना आहत हूं कि मैं पूछता हूं आपसे कि आखिर कब badlega BHARat, कब badlega BHARat, बताइए हमें। संस्कार दीजिए अपने बच्चों को कि वो इंसानियत को तार तार होने से बचा लें, वरना कुछ नहीं रह गया है। अब लड़ते मरते रहते हो सपा के लिए, भाजपा के लिए, कांग्रेस के लिए, बसपा के लिए। लानत है ऐसे लोगों पर। कभी, कभी अपने समाज के लिए, इंसानियत के लिए लड़के देखो, तब समझ में आएगा। उससे पूछो जिसने अपनी बेटी को खोया है, उससे पूछो, तब समझ में आएगा कि क्या कुछ हो रहा है हमारे देश में। अब आगे बोलने के लिए कुछ बचा नहीं है। अगर आपको लगता है कि वास्तव में अब इस मुद्दे पर जो महिलाओं की सुरक्षा की बात होती है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, तमाम नारे हैं, अगर इसके लिए वाकई काम करना है तो आप लोग लगिए मन से, तन से, धन से, और अपने बेटी के साथ अपने बेटे को भी समझाइए, उसको भी बराबर समझाइए जो बातें मैंने कही। हमारे इन्हीं प्रयासों से badlega BHARat, अन्यथा नहीं बदलेगा साहब, बिल्कुल नहीं बदलेगा। धन्यवाद।